बिकानेर में अब तक 650 मरीजों में कोरोना की जाच की जा चुकी है आज शाम तक आई रिपोर्ट में 17 रिपोर्ट नेगेटिव आई है अब तक 20 मरीज यहाँ पर कोरोना पोजिटिव मिले हैं यानि कहा जा सकता है कि कुछ हद तक नियंतरण है हाला कि आज भी कुछ रिपोर्ट साना बाकी है दूसरी तरफ कलेक्टर कुमारपाल गोतम की अगवाई में आज एक पुलिस का फ्लेग मार्च निकाला गया जिसमें पुलिस के अन्यादिकारी भी साथ रहे का टुकमारपाल गोतम ने कहा कर्फ्यू की पानना करें क्योंकि ये आप लोगों के लिए हैं तो दूसरी तरफ सूबे के मुख्यमंतरी अशोक गहलोत ने बीकानिर संभाग के विवशायों से भी वीडियो कांफेसिंग के जरिये चर्चा की जिसमें विवशायों ने अपनी राय दी साथी साथ लोगडाउन को लेकर बीकानिर की व्यापैरियों को कहना था कि मुख्यमंतरी जो निरने करेंगे उसमें साथ है लोगडाउन को एकदम हटाने के स्थिति नहीं है लेकि चर्ण बत तरीके से हटाया जा सकता है साथी साथ फूड प्रसस यूनिट से जुड़ी बातें भी इस दोरान हुई जिसमें कहा गया कि जिला प्रसासम को इसकी जानकाई दे दी जाए उस पर कलक्तर गता संभाव निरने करेंगे कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि पीकानेर में भी प्रसाशन कोरोना को लेकर अलेट मोड पर है और ग्राउन वर्क भी अब उसी दिसा में हो रहा है